नमस्कार और आप देखे हैं पलपल दो दिन पहले लेबनौन में हुए भैन कर विस्पोर्ट में एक बार फिर से दुनिया की निगाएं उस और चले गई है पहले से बुरे दोर में गुजर रहे इस देश की हालत इस विस्पोर्ट के बाद और भी बुरे होने के लिए तैमानी जा रही है आपको बता दें कि लेबनौन बीते 15 सालों से गिरह यूद जिल रहा था लेकिन अब इस भयानक विस्पोर्ट से उसको और भी अधिक खराब स्थिती का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि ऐसे पूरी दिनिया के अंदर तैमाना जा रहा है आईए देखते हैं उसके बारे में कुछ खास जल्किया और जानकारी जुटाते हैं साल 1975 से लेकर के 1990 तक लेबनोन यूद ग्रह यूद की स्थिती और ग्रह यूद की चपेट में अमेशा रहा ग्रह यूद खत्म होजाने के दो दसक बाद से भी अधिक समय तक सेरिया से सेनाई यहां पर रही और उन्होंने लगातार अपना प्रभूत्वव बनाए रखा जिसके बाद साल 2005 में लेबनोन की तत्कालिन प्रधानमंत्री रफीक हरीरी जिनकी हत्या हो गई इसके बाद देश के राजनेतिक और आर्थिक उतियास में एक बड़ा बोड़ा गया इसी साल 21 जनवरी को लेबनोन में एक नई सरकार बनी यह एक ही पार्टी की सरकार है जिसमें हिजबुल्ला और उसके सहयोगी सामिर है और जो संसट में बहुमत में है वहीं 30 अप्रेल को सरकार में माना कि लेबनोन के इतियास में पहली बार ऐसा हुआ है कि अंतराष्टिय गर्ज जुकाने में चूक हो गया जिसके बाद से अर्थ व्यवस्ता को पट्री पर लाने वो देश को आर्थिक सुधारों की योजना बनाई के लिए अलाकि माई के मध्य में अंतराष्टिय मुद्रा कोस के साथ सुरू हुई बाचीत फिलहाल प्रुकी हुई है वहाँ पर लाखों लोग पहले से यानि 35 फिस्टी लोग बेरोजगार भी है लेबनान पर बावान में अरब डॉलर का कर्ज है और इसी की वज़े से जीडिपी में 170 फिस्टी के आजपास है इतना ही नहीं इस देश की आबादी आदी से जादा आबादी गरीबी रेखा के नीचे है लेबनान से एक ये साल 2005 एक तरहें से सीरिया मुक्ति का साल रहा लेबनान के प्रधान मंतरी रफीक हरीडी के कारफिले पर आत्म घाती बम से हमला किया गया था जिसमें उन्हीं इनके साथ 21 लोग और भी मारे गए थे इसी हमले में विवक्स ने सीरिया का साथ बताया अलाकि सीरिया इससे इंकार करता रहा लेकिन अब इस देश में जो ये भायानक विस्पोर्ट हुआ है इससे हालात और बिकलने की कहानी बताई जा रही है ये वी स्पोर्ट कैसे हुआ है इसका अभी तक आधिकारिक तोर पर पता नहीं लग पाया लेकिन आपको बता दे कि ये वी स्पोर्ट एकदम परमानू हमले की तरह था क्योंकि इससे भायानक उर्जा निकली जिसका भायानक वीडियो भी वाइरल हुआ लेकिन जिस जगह ये वी स्पोर्ट हुआ उस जगह हम आपको लेतर के चलेंगे क्योंकि यहां से कुछ वाइरल वीडियो सोसल मीडिया के माथम से हमारे हाथ आए हैं कई बड़ी वील्डिंगे यहां तबाह हो गए सैंकडो लोग मारे गए बताया जा रहा है कि कई हजार लोग जख्मी भी है आए देते हैं यह खास रिपोर्ट